Jansarokarmanch के इस लाइव पर आप सबका स्वागत है। आज हम बच्चे असफल कैसे होते हैं वाली किताब के तीसरे हिस्से पर बात करेंगे। इसके दो हिस्सों पर हम पहले बात कर चुके हैं। ये बात ज़रूर है कि उस बात को किए हुए काफ़ी वक्त हो गया। पहले और दूसरे हिस्से में भी काफ़ी गैप रहा था और दूसरे और तीसरे हिस्से में भी पहले से कम है, लेकिन तीन सप्ताह का अंतर रहा है। अगला हिस्सा कोशिश करेंगे कि हम जल्द ही उसका आखिरी हिस्सा हम पूरा कर पाए। तो हमने अब तक इसके दो हिस्सों पर बात की है। शुरू में पहले हिस्से पर जब बात की थी तब हमने इसकी भूमिका पर बात की थी और इस किताब के पहले भाग पर बात की थी। जैसा कि आपको याद होगा, इस किताब के चार मुख्य हिस्से हैं। पहले हिस्से में पैंतरेबाजी पर बात की गई है, दूसरे हिस्से में भय और असफलता पर बात की गई है, तीसरे हिस्से में वास्तविक ज्ञान पर बात की गई है और चौथे हिस्से में स्कूल असफल कैसे होते हैं इस पर बात की गई है। और एक आखिरी छोटा सा हिस्सा है सार संक्षेप का। तो आपको याद होगा कि हमने पहले बात की थी कि जॉन होल्ट कहते हैं कि बच्चे चार पांच तरह के पैंतरे अपनाते हैं। जैसे कई बार वो फुसफुसाते हैं या बुदबुदाते हैं, कई बार वो अध्यापक से उत्तर उगलवाने की कोशिश करते हैं, कई बार वो चुप्पी साध लेते हैं और कई बार अध्यापक की शक्ल देखकर अनुमान लगाने की कोशिश करते हैं, कई बार बच्चे तुक्के ही भिड़ाते हैं। इन चारों पांचों चीजों पर हमने पहले भाग में बात की थी। दूसरे भाग में हमने इस पर बात की थी कि जो भय और असफलता है वो आ, कैसे पैदा होती है। तो जॉन होल्ट कहते हैं कि भाई बच्चों के नज़रिए में और बड़ों के नज़रिए में कामयाबी में फ़र्क होता है। बच्चे किसी भी काम को जब करते हैं तो वो उसमें कर पाते हैं या नहीं कर पाते के नज़रिए से देखते हैं, जबकि बड़े इस तरह से देखते हैं कि वो उसमें कामयाब हुए या नहीं हुए। बच्चे उसको कामयाबी और नाकामयाबी के तौर पर नहीं देखते। फिर जॉन होल्ट कहते हैं कि बच्चे पैंतरे जो अपनाते हैं वो बड़ों के डर से अपनाते हैं, और बड़े से उनको डर क्यों लगता है? क्योंकि बड़े उन पर विश्वास नहीं करते, उनकी काबिलियत पर भरोसा नहीं करते, इसलिए बच्चों को नाकाम होने का डर सताने लगता है। फिर जॉन होल्ट ये कहने की कोशिश करते हैं भाई इससे बचा कैसे जाए। तो जॉन होल्ट अपने कुछ अनुभव बताते हैं, कहते हैं मैं पूरी कोशिश करता हूँ, इससे बच्चों में डर तो कम हुआ है, लेकिन फिर भी मैं बच्चों में डर को खत्म करने में कामयाब नहीं हो पाता। और जॉन होल्ट कहते हैं इसकी वजह यह है कि स्कूल का जो तंत्र है, परीक्षा का तंत्र है, पाठ्यक्रम की जो व्यवस्था है, वो कई बार मुझे चाह न चाहते हुए भी मजबूर कर देती है कि मैं बच्चों को चाहे अनचाहे डरा दूँ। तो पूरी कोशिश के बावजूद कई बार ऐसा होता है कि बच्चे उस तंत्र की वजह से डर जाते हैं। अब इसके तीसरा हिस्सा है जिस पर हम आज बात करेंगे, और तीसरा हिस्सा है कि वास्तविक ज्ञान जिसका शीर्षक है। तो वास्तविक ज्ञान किसको कह रहे हैं? जॉन हॉल्ट गणित पढ़ाते थे तो इस हिस्से में उन्होंने जो अनुभव है उनके, उन्होंने बहुत सारे अनुभव गणित के लिए हैं, क्योंकि मूलतः गणित के शिक्षक थे। तो अपनी गणित की कक्षाओं का विस्तार से वर्णन करते हैं और गणित सीखने में बच्चों को आने वाली मुश्किलों का वर्णन करते हैं। तो जॉन हॉल्ट एक चीज कहते हैं कि बच्चे आमतौर पर एक खास तरह की रणनीति अपनाते हैं। जब भी उनके सामने कोई समस्या आती है तो या तो बच्चे ये करते हैं कि उस समस्या को हल करने की कोशिश करते हैं, इसको जॉन हॉल्ट कहते हैं कि ये समस्या केंद्रित रणनीति है। और या बच्चे ये करते हैं कि उस समस्या का उत्तर हासिल करने की कोशिश करते हैं, इसको जॉन हॉल्ट उत्तर केंद्रित रणनीति कहते हैं। जॉन हॉल्ट कहते हैं कि ज़्यादातर बच्चे जैसे तैसे जवाब को हासिल करने की कोशिश करते हैं। जैसे उदाहरण के लिए कि अगर बच्चे के सामने ये समीकरण का सवाल आए कि पिता की उम्र बेटी की उम्र की चार गुना से दस साल ज़्यादा है और बेटी की उम्र छह साल है, तो बताओ पिता की उम्र कितने साल होगी? तो उत्तर केंद्रित रणनीति को अपनाने वाले बच्चे बहुत जल्दी इसमें कुछ संक्रिया लगा देते हैं। तो कोई बच्चा साठ निकाल लेता है छह को दस से गुणा करके, कोई बच्चा छह को चार से गुणा करके चौबीस निकाल लेता है, और कोई बच्चा दस को चार से गुणा करके चालीस निकाल लेता है। तो ये बच्चे कोशिश करते हैं कि जल्दी से जल्दी कैसे हल निकाल लिया जाए। कुछ बच्चे जो होते हैं वो समस्या केंद्रित तरीके से सोचते हैं, जिसको जॉन हॉल्ट इस किताब में अलग जगह विचारक रणनीति भी कहते हैं, और जो उत्तर ढूँढने वाले बच्चों को उत्पादक रणनीति वाले बच्चे कहते हैं या उत्पादक विचार तरीके से विचार करने वाले। तो समस्या केंद्रित तरीके से विचार करने वाले या विचारक बच्चे करते ये हैं कि वो समस्या के बारे में थोड़ी कल्पना करते हैं, सोचते हैं कि वो थोड़ा सोचेंगे कि ये जो आ, माता पिता है और बेटी है, तो पिता बड़ा होगा, बेटी छोटी होगी, और अगर पिता की उम्र इतनी है तो आ, ये कह रहा है कितनी बड़ी होगी, तो चार गुना की बात कर रहा है, तो इसका मतलब ये जोड़ने की बात नहीं कर रहा। तो गुना में बात करेगा तो उसको गुणा करने की कोशिश करेगा, और फिर चूँकि उसके बाद भी कोई बात कही गई तो कल्पना करेगा कि इससे और कितनी बड़ी है। समस्या केंद्रित हल करने वाला बच्चा कभी भी ये नहीं करेगा कि पिता की उम्र को बेटी की उम्र से कम निकाल लिया है, क्योंकि वो अपने दिमाग में कल्पना करेगा और दिमाग में खाका बनाएगा और पूरी समस्या पर विचार करेगा कि समस्या क्या है।
ऐसे ही एक और मुद्दा इसमें इस वास्तविक ज्ञान वाले में जॉन उठाते हैं कि भाई ज्ञान जो है जिसको असली ज्ञान कह रहे हैं तो इसके साथ साथ एक तरह के ज्ञान को जॉन फर्जी ज्ञान कहते हैं। वो कहते हैं हमारे यहाँ फर्जी ज्ञान बहुत ज़्यादा होता है स्कूल में। उससे पहले एक बात मैं याद दिला दूँ कि जो खास तरह की रणनीति थी समस्या केंद्रित वाली या उत्तर केंद्रित वाली, ये जॉन कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि खराब बच्चे अपनाते हैं। वो कहते हैं खराब बच्चे तो अपनाते ही हैं, लेकिन अच्छे बच्चे भी कई बार इस रणनीति को अपनाते हैं। अब जॉन इसमें एक बात ये करते हैं कि भाई असली ज्ञान और फर्जी ज्ञान में क्या फ़र्क है? तो जॉन फिर से गणित का उदाहरण लेते हैं कि जैसे छह गुणा चार है, जॉन ने उदाहरण सात गुणा आठ का लिया है, मैं उसको बदल के छह गुणा चार कर रहा हूँ। तो जॉन कहते हैं अगर छह गुणा चार का उदाहरण है जिसको हम रट के याद कर लेते हैं कि छह गुणा चार बराबर चौबीस। तो ये एक तरह का फर्जी ज्ञान है क्योंकि इस ज्ञान का कोई खास अर्थ नहीं बनता। तो इसका अर्थ कैसे बनेगा? ये फर्जी ज्ञान असली ज्ञान में तब्दील कैसे होगा? तो जॉन कहते हैं कि भाई इसका एक मतलब यह है कि छह गुणा चार बराबर चौबीस और चार गुणा छह बराबर चौबीस। फिर एक तरह से ऐसे सोच सकते हैं कि अगर छह सेंटीमीटर का लंबा कोई आयत हो और चार सेंटीमीटर चौड़ा हो तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा? तो उसको दिमाग में कल्पना करनी पड़ेगी। या इस पे इस तरह भी सोच सकते हैं कि छह को चार से गुणा किया तो हमने दो सम संख्याओं गुणा किया तो गुणनफल क्या आया? वो भी सम संख्या आएगी या विषम संख्या आएगी? तो या छह मीटर लंबी रस्सी ली और चार बार ली, या उसको चार गुना किया तो रस्सी कितनी लंबी होगी? तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जॉन कह रहे हैं कि भाई अगर वो जो कोई तथ्य है उसका कोई अर्थ निकाल पाता है और उसके अलग अलग अर्थों से संबंध जोड़ पाता है तो जॉन कहते हैं कि ये बच्चे का का असली ज्ञान बन रहा है। <clears throat> अच्छा इसमें एक रोचक बात यह भी है कि जैसे हम जब याद कराते हैं छह गुणा चार को तो हम पहाड़ों से याद कराते हैं, जैसे छह चौका चौबीस। तो मैंने एक अध्यापकों की मीटिंग में पूछा कि भाई छह चौका चौबीस हम सबको आता है तो आप बताओ इस छह चौका चौबीस का मतलब क्या है? तो कुछ लोगों ने बताया छह चौका चौबीस मतलब छह को चार बार ले लो। मैंने कहा ठीक है, छह को चार बार ले सकते हैं, लेकिन जो शब्दों में छह चौका चौबीस बोलते हैं इसका क्या मतलब हो सकता है? तो आपको हैरानी होगी कि उस समूह में किसी को भी ये नहीं सूझा कि छह चौका यानी चौके हैं, जो क्रिकेट में चौके लगते हैं वो छह हैं, वो वो छह लेने हैं, यानी कोई छह बार चौके लगाए तो कुल चौबीस रन मिल जाएँगे। ऐसे हमने बात की कि चार छक्का चौबीस। तो इस चार छक्का चौबीस का मतलब क्या है? तो यहाँ भी अगर कोई खिलाड़ी छक्के, चार छक्के लगाए तो कुल चौबीस रन ले लेगा। तो अचरज की बात यह है कि जो अध्यापक बरसों से स्कूलों में बच्चों को पहाड़े याद करवा रहे हैं, खुद को भी पहाड़े याद हैं, वो कभी इसके अर्थ पर नहीं सोचते कि पहाड़ों की जो भाषा है उसका अर्थ क्या है। और जॉन होल्ट यही बात कह रहे हैं कि भाई हम सब क्या है, ज्ञान के टुकड़ों को रट लेते हैं, उन टुकड़ों को अलग अलग रख लेते हैं, ज़रूरत पड़ने पर कभी कभी इस्तेमाल भी कर लेते हैं, लेकिन उसके अर्थ को अलग अलग चीज़ों से जोड़ते नहीं है या उसके अर्थ पर सोचते नहीं है। तो जब बच्चा या बड़े उसके ऊपर सोचने का काम करते हैं या संबंधों को जोड़ते हैं, तो वो उस वो कह रहे हैं कि वो असली ज्ञान की तरफ़ बढ़ रहे हैं या उसको गहरे ज्ञान की तरफ़ बढ़ रहे हैं। फिर जॉन होल्ट एक सवाल ही उठाते हैं कि किसी बात को बच्चे समझे हैं या नहीं समझे हैं, इस बात को कैसे पता किया जाए? तो इसके लिए भी जॉन होल्ट गणित का उदाहरण लेते हैं, जो मैंने अभी लिया था छह चौका चौबीस वाला। और फिर जॉन होल्ट एक सूची बनाते हैं कि भाई चाहे गणित की बात हो चाहे किसी और विषय की बात हो, कि बच्चे उस बात को समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं, इस बात को जानने के लिए के लिए हम क्या मतलब क्या चीज ध्यान रखें। तो वो उसकी एक सरल सी सूची देते हैं। वो कहते हैं ये सूची पूरी नहीं है, लेकिन उनको लगता है सूची काम की है। जैसे कहते हैं कि भाई अगर मैं किसी बात को ठीक से समझ गया हूं तो मैं उस बात को अपने शब्दों में प्रस्तुत कर सकूँगा, पहली बात ये। फिर दूसरी बात कहते हैं कि अगर कोई मुझसे उसके उदाहरण मांगे तो मैं उसका उदाहरण दे सकूँगा। जैसे सात गुणा आठ का कोई उदाहरण मांगे तो मैं उसका उदाहरण दे सकता हूं कि सात गुणा आठ का मतलब क्या है, कि मैं आठ चीजें ले रहा हूं, सात बार ले रहा हूं और आठ चीजों को सात बार जोड़ रहा हूं तो मुझे योगफल मिलेगा छप्पन मिलेगा। या छह चीजें चार बार ले रहा हूं तो उसका योगफल छप्पन मिलेगा, तो मैं उसका अर्थ बता सकूँ या उदाहरण दे सकूँ। फिर तीसरा बिंदु जॉन होल्ट बताते हैं कि मैं उसे हर रूप और हर हर हालत में पहचान सकूँगा। ये नहीं, ऐसा नहीं है कि मैंने कंकर की मदद से गुणा किया है तो मैं तीलियों की मदद से गुणा नहीं कर पाऊँ या पहचान नहीं पाऊँ, या मैंने चीजों में गुणा कर लिया है तो मैं तरल चीजों में गुणा नहीं कर पाऊँ कि तीन लीटर पानी है एक डिब्बे में और मेरे पास मेरे पास पाँच डिब्बे हैं तो कितने लीटर पानी होगा। तो यहाँ पर मैं गुणा का काम द्रव्य में कर रहा हूँ, द्रव में कर रहा हूँ। तो यदि मैं गुणा ठोस चीजों में कर सकता हूँ तो मैं द्रव में भी कर सकता हूँ और द्रव की इकाई काम ले सकता हूँ। तो जॉन होल्ट कहते हैं तीसरा ये कि मैं उसे हर स्थिति में पहचान सकूँगा कि उसको कैसे देखना है। फिर जॉन होल्ट कहते हैं मैं उसके कई उपयोग भी कर सकूँगा। चौथा बिंदु ये कि अगर मैं किसी चीज को समझ गया हूँ तो मैं उपयोग भी कर सकता हूँ। तो यहाँ जैसे मैंने उसको तरल पदार्थों के लिए उपयोग किया, वैसे ही दूरी के लिए उपयोग कर सकते हैं, किसी और तरह के लिए उपयोग कर सकते हैं। फिर जॉन होल्ट कहते हैं कि छठा बिंदु ये कि मैं उसके नतीजों का अनुमान लगा सकूँगा।
तो हम देख सकते हैं कि मान लीजिए हम छः को चार से गुणा कर रहे हैं तो नतीजा क्या मिलेगा? इससे बड़ा मिलेगा या छोटा मिलेगा? और बड़ा मिलेगा कितना मिलेगा? दस मिलेगा, बीस मिलेगा या तीस मिलेगा या दस और तीस के बीच में मिलेगा? तो कहते हैं कि कोई चीज़ समझ गए तो उसका एक अर्थ ये भी होना चाहिए कि उनके नतीजों का अनुमान लगाने की काबिलियत मुझे बने। फिर एक और बिंदु बताते हैं कि उसका उल्टा बता सकूँ। मुझे लगता है कि अच्छा वो ये भी कहते हैं ये सूची पूरी नहीं है, इस सूची को और बढ़ाया जा सकता है, पर वो कहते हैं ये शुरुआती सूची है कि यदि कोई व्यक्ति या कोई बच्चा किसी बात को समझ गया है तो उसे ये ये काम करने आने चाहिए। और फिर इसी तरह जॉन एक बात कहते हैं कि भाई गणित में जिस तरह से हम सिखाते हैं, हम ज़्यादातर करते ही हैं कि हम बच्चों को सूत्र रटा देते हैं, उन सूत्रों को बनाना नहीं सिखाते। तो ये भी उनका बिंदु उससे जुड़ता है वास्तविक ज्ञान और फर्जी ज्ञान से कि भाई सूत्र जब रट लेता है तो उसको सूत्र का ज्ञान तो हो गया, हो सकता है इस्तेमाल भी कर देता है, लेकिन अगर सूत्र उसने बनाया नहीं है तो कई बार उसको सूत्र का मतलब पता नहीं होता। और फिर ये होता है कि अगर कभी वो सूत्र भूल गया तो वो सूत्र का काम नहीं ले पाता। तो वो उसका एक उदाहरण देते हैं कि भाई कि उन्होंने कि यदि उनको आयत बनाना है और कुछ चीज़ें हैं तो उनसे आयत बनाए तो किस किस तरह से बना सकते हैं। तो उन चीज़ों से आयत जब बनाए या आयत को बनाए, आयत का मान लिया आयत का क्षेत्रफल निकालें तो आयत का क्षेत्रफल कैसे निकाल सकते हैं? तो एक तरीका हो सकता है हम सूत्र से हल करें। एक तरीका ये हो सकता है कि हम अलग अलग आयत का क्षेत्रफल निकालें, उसके अंदर वर्ग इकाई रख के, और फिर एक नतीजा निकालें कि ये हर बार हम क्या कर रहे हैं, कि हर बार इसमें हम लंबाई लंबाई को चौड़ाई के बार ले रहे हैं। तो उस नतीजे पर पहुँच सकते हैं कि कोई सामान्यीकरण बन सकता है कि हम हर बार किसी आयत की सभी वर्ग इकाइयों गिनने के बजाय हम उसकी लंबाई को चौड़ाई बार गिनें, यानी हम लंबाई को चौड़ाई से गुणा करें, तो ये कह सकते हैं कि वो क्षेत्रफल निकल जाएगा। तो उन्होंने कुछ बच्चों को उदाहरण भी दिए कि जिसमें जो बच्चे सूत्र कुछ सवालों को करके अपने दिमाग में खुद सामान्यीकरण कर लेते हैं, और जब बच्चे अपने दिमाग में खुद सामान्यीकरण कर लेते हैं तो उनको जो अनुभव होता है उसका एहसास एक बच्ची डोरोथी ऐसे व्यक्त करती है कि वाह कितना सुंदर है, जब कुछ करने का तरीका आ जाए तो क्या मजा आता है। कि यदि आप कोई आप कुछ ऐसे बच्चों बच्चों के साथ इस तरह से काम करें कि बच्चे उससे कोई चीज़ अपने लिए खोज लें, तो बच्चों को जो एहसास होता है वो उनकी सीखने पर पकड़ को पक्की करता है और सीखने में रुचि को भी पैदा करता है। ऐसे ही इस तरह से मैं अभी अपने दोस्त के एक बच्चे के साथ काम कर रहा था, उसको गणित में कुछ दिक्कत थी, तो उसका अभ्यास ये था कि वो सवालों को हर बार लिखकर हल करता था, समीकरण के सवालों को। तो मैंने उसके साथ कोशिश ये की कि वो समीकरण के हर सवाल को लिखकर हल करने के बजाय उन सवालों पर पहले उनको पढ़ के समझे और फिर उन सवालों को बोलकर हल करें। तो उस बच्चे ने पहला सवाल हल किया, उसमें मैंने थोड़ी मदद की, फिर दूसरा सवाल हल किया, उसमें मुझे थोड़ी कम मदद की ज़रूरत पड़ी। तीसरा चौथा सवाल उसने हल कर लिया अपने आप। चौथा सवाल हल करते करते उसके चेहरे पर एक ऐसी मतलब खुशी झलकी और उसने कहा, अरे वाह, ये सवाल तो दिमाग में ही हो गया। यानी उन तीन चार सवालों को करके उसके दिमाग में एक रोशनी सी हुई या क्लिक हुआ कि भाई अब तक जिन सवालों को मैं लिख लिख कर हल करता था, उन सवालों को बिना लिखे अपने दिमाग में हल कर सकता हूँ। तो यानी उसने एक नई और काबिलियत हासिल कर ली। सवालों पहले हल कर सकता था, लेकिन उसको हल करने में दिक्कत आ रही थी और लिख कर हल करने में दिक्कत आ रही थी। तो ये इस तरह का है कि यदि सीखने में बच्चा कोई मुझे लगता है उसने उस सवालों को हल करने में कोई नतीजा निकाला तीन चार सवालों को हल करने से कोई सामान्यकरण किया, जिसकी वजह से उसको यह लगा कि मैंने कोई नई चीज़ ढूंढ ली और मैं अब एक ही सवाल को लिखकर भी हल कर सकता हूँ और सोचकर मतलब अपने मन में भी हल कर सकता हूँ। इसी तरह इसमें चूँकि गणित गुणा के बहुत सारे उदाहरण हैं और इसमें एक एक उदाहरण पढ़ना चाहूँगा जो थोड़ा लंबा है लेकिन वो काफ़ी रोचक है। ये करीब किताब चूँकि पिछली बार बात की थी हमने साठ सत्तर साल पुरानी है, उस समय किसी एक व्यक्ति ने क्यूजनेर नाम के व्यक्ति ने कुछ छड़ें बनाई थी, जिसमें एक इंच की एक छड़ थी लंबी, दो इंच की लंबी छड़ थी, तीन इंच की लंबी छड़ थी, ऐसे एक इंच से लेके दस इंच तक की लंबी छड़ें थी और हर छड़ घनाभाकार थी, मतलब पतली छड़ जैसी छड़ जैसी थी लेकिन गोल नहीं थी। वो इन छड़ों से बहुत से काम कराते थे। इन छड़ों को मशहूर किया गैटग्नो नाम के एक शिक्षक ने। वो इनसे कई तरह के काम करते थे और बहुत अच्छे तरह से काम करते थे। तो एक बार वो जॉन ऑल्ट के स्कूल में आए और उन्होंने उन छड़ों की मदद से काम किया और या मुझे लगता नहीं, जॉन ऑल्ट के स्कूल में नहीं आया, वो किसी दूसरे स्कूल में गए जहाँ पर सभी बच्चे मानसिक रूप से पिछड़े थे। उनके साथ इन छड़ों की मदद से काम किया। तो मैं इसका कुछ हिस्सा पढ़ूँगा, कुछ हिस्से बात करूँगा। जैसे जो उन्होंने बच्चे चुने, वो सब बच्चे, सबके सब बच्चे मानसिक रूप से पिछड़े थे। उनकी संख्या पाँच छह ही थी और उम्र थी सोलह, पंद्रह, सोलह साल की। उनमें से कुछ के चेहरे भावविहीन होने के अलावा सामान्य लगते थे। उनमें से एक के चेहरे पर मेरा ध्यान अटक गया। वह टेबल के आखिरी सिरे पर बैठा था। लंबा सा था, जर्द चेहरा और काले बाल। मैंने बिरले ही कोई मानवीय चेहरा ऐसा देखा है जिस पर इस कदर भय और तनाव पड़ा जा सके। एक नन्ही समही हुई चिड़िया की तरह उसकी नज़र कमरे में हर ओर मंडरा रही थी। मानो यह अंदेशा हो कि किसी भी कोने से कोई भी शत्रु आक्रमण कर सकता है।
उसकी जीभ मुँह में बराबर घूमती हुई कभी इस हाथ तो कभी उस हाथ, कभी इस गाल तो कभी उस गाल को फुला रही थी। टेबल के नीचे उसका हाथ अपनी जांघों को नोचे डाल रहा था। बच्चा देखने में बड़ा भयावह और दयनीय था। तो गैटगनो ने ना तो कोई भूमिका बनाई, ना कोई शुरू में औपचारिकता की, सीधे उन्होंने छड़ों से काम शुरू किया। तो उन्होंने किया ये कि दो छड़ें ली नौ इंच वाली, नौ इंच की लंबाई वाली या नौ इकाई लंबाई वाली, उन दोनों छड़ों को हाथ में पकड़ा, उसके बीच में एक छह इंच की छड़ रख दी। तो अगर एक नौ इंच की छड़ है, दूसरी नौ इंच छड़ है और बीच में एक छह इंच की छड़ है तो हम समझ सकते हैं कि उसमें तीन इंच की जगह खाली रहेगी। तो उन्होंने बच्चों को कहा कि छड़ को आप ऐसे पकड़िए या जमाइए। फिर उन्होंने ये कहा कि इन दोनों छड़ों के बीच में खाली जगह है, वहाँ पर कौन सी छड़ लगेगी। तो सब बच्चों ने पूरी कोशिश की, बड़ी मेहनत से सब बच्चों ने तीन इंच की छड़ या तीन इकाई वाली छड़, इकाई लंबाई वाली छड़ ढूंढी और लगा दी। फिर उन्होंने नौ नौ इंच की दो छड़ों के बीच से छह इंच की छड़ निकाल दी, तो अब छह इंच की जगह खाली हो गई। अब उन्होंने कहा इस खाली जगह को भरो। बच्चों ने फिर शुरू से सब छड़ें एक एक छड़ उठाई, आजमाया और उस छड़ को ढूंढ लिया कि जो वहाँ पर जम सकते थे, यानी छह इंच की छड़। अब उन्होंने फिर से उन्होंने ये किया कि तीन इंच वाले हिस्से या तीन इकाई लंबाई वाले हिस्से छड़ को निकाला। फिर बच्चों से कहा चलो अब तुम इस खाली जगह को भरो। तो उन्होंने इस काम को तीन चार बार दोहराया ताकि बच्चे समझ सकें कि भाई गैटगनो चाहते क्या है। फिर अब उसके बाद जो वहाँ पर हुआ उसका वर्णन जोनाल्ड इस तरह से करते हैं कि फिर उन्होंने एक बार फिर से नौ इंच की छड़ जमाई, बीच में छह इंच की छड़ रखी और तीन इंच की जगह खाली छोड़ दी। बच्चों से कहा यहाँ पर कोई छड़ भरिए। तब अचानक मेरे देखते ही देखते कुछ घटा। उस काले बालों वाले बच्चे ने कुछ देखा, मानो उसके दिमाग का कोई खटका अचानक पहली बार दब गया हो। उत्तेजना से उसके हाथ कांपने लगे। उसने बिना झिझक, बिना हिचकिचाहट के सही छड़ की ओर अपना हाथ बढ़ाया। वह इस कदर उत्तेजित था कि सही छड़ को उठाकर अपनी जगह पर रख ही नहीं पा रहा था। उसकी जीभ उसके मुँह में दुगनी गति से घूम रही थी। उसका हाथ दुगनी रफ्तार से उसकी जांघ को नोचने लगा था। अब जब उसने छड़ को दूसरी ओर घुमाकर चुने हुए हिस्से में लगाना था तो वह मारे उत्तेजना के यह कर ही नहीं पा रहा था। आखिरकार उसने वह टुकड़ा उठाया और सही है, लगता है लग गया या लग जाता है, वह चीखा और छड़ को उठाकर हम सबको दिखाने लगा। बच्चों के विजयोल्लास और उत्तेजना को देखकर हम में से कई लोगों की आँखें भर आई। हम समझ सके कि उसके दिमाग ने एक लंबी छलांग लगाई है। फिर इसके बाद गैटगनो ने यही काम दो अलग छड़ें चुनी कि नौ नौ इंच की छड़ थी, बीच में रखने के लिए उन्होंने चार और पाँच इंच की छड़ चुनी और वही काम कराया जो छह और तीन इंच की छड़ के साथ करवा रहे थे।
तो जॉन इसमें कह रहे हैं कि भाई वहाँ पर जो गैटेग्नो ने इस तरह की सामग्री के साथ बच्चों से जिस तरह की बात की, जिस तेज़ी से वो बच्चों के स्तर पर उतरे, वो जॉन को बहुत आश्चर्यजनक लगा कि उन्होंने बच्चों के स्तर को देखा, उनके स्तर का सवाल चुना और उन, वो बच्चे उसमें अपने लिए कुछ खोज सकते हैं। ऐसे सवालों को चुनकर उनके, उनके साथ काम किया तो वो उनमें से बच्चे जो खासतौर से जो बच्चा बहुत कमज़ोर लग रहा था वो महसूस कर पाया कि मैं उसमें कुछ सीखा हूँ। फिर जॉन इसी हिस्से में कुछ रोचक टिप्पणियाँ करते हैं। वो कहते हैं हमें बच्चों को, कई लोग कहते हैं कि बच्चों को सिखाने की ज़रूरत है, बच्चों को बहुत मेधावी बनाने की ज़रूरत है, तो वो कहते हैं बच्चों को मेधावी और चुस्त बनाने की ज़रूरत है नहीं। सॉरी। वो कहते हैं बच्चे पैदाइशी मेधावी और चुस्त होते हैं, हमें तो करना ही चाहिए कि उनसे ऐसे सब काम करवाने बंद कर देने चाहिए जो उनको बेवकूफ़ या कम अक्ल साबित करते हैं और उनकी प्रतिभा को कमज़ोर कर देते हैं। वो शिक्षकों पर बहुत रोचक टिप्पणी करते हैं। जॉन कहते हैं अद्भुत शिक्षक और कोष्टक में प्रतिभाशाली शिक्षक या वे शिक्षक जो किसी भी विषय को सिखाने के लिए नए नए तरीके ढूंढ निकालते हैं, ये सब के सब अपने छात्रों को नुकसान पहुँचा सकते हैं या उतना ही नुकसान पहुँचा सकते हैं जितना कि वे शिक्षक जो मानक अभ्यास पुस्तिकाओं या शिक्षक निर्देशिकाओं के सहारे आगे बढ़ते हैं। प्रतिभाशाली शिक्षक तो कभी पढ़ाने से बाज आ नहीं सकते। वे तो उन लोगों की तरह होते हैं जो अपने मित्र को गाड़ी चलाने में मदद करने पहुँच जाएँ तो पहले ही पूरे दम से धक्का लगाते हैं, गाड़ी सरकती है, लुढ़कने लगती है और तब अचानक उन, उसका इंजन गुरगुरा कर चलने लगता है, गाड़ी दौड़ने लगती है। चालक कहता है बस करो भाई, अब मुझे तुम्हारी मदद नहीं चाहिए, पर गाड़ी को धकियाने वाला कहाँ सुनता है। <clears throat> वो कहता नहीं भाई नहीं, जवाब में वो कहता है तुम मेरी मदद के बिना तो आगे बढ़ ही नहीं पाओगे, मैं धक्का नहीं दूँगा तो गाड़ी रुक जाएगी तुम्हारी। सो वही गाड़ी को तेज रफ्तार जो सो वही गाड़ी जो तेज रफ, तेज रफ्तार से निकल भागने को तैयार थी, धीमे धीमे रेंगती रहती है तब तक जब तक कि गाड़ी का चालक अपने सहायक से पिंड छुड़ाने के लिए गाड़ी को अचानक तेजी से बढ़ा न दे और सहायक को वहीं सड़क पर पसरा पड़ा न रहने दे। और अधिकांश विद्यार्थी, खासकर बच्चे, अपने शिक्षकों से पीछा छुड़ा नहीं पाते। तो असल में जॉन यहाँ पर उन अध्यापकों, उन शिक्षकों पर तंज कस रहे हैं कि जो कि बच्चों के पीछे हाथ धोकर पड़े रहते हैं और उनको लगता है कि हम अगर मदद नहीं करेंगे और लगातार मदद नहीं करेंगे तो बच्चे सीख नहीं पाएँगे। तो मुझे लगता है ये ज़्यादा मदद या लगातार मदद करने वाले अध्यापकों पर तंज कस रहे हैं। मतलब वो ये नहीं करें कि अध्यापकों को मदद नहीं करनी चाहिए, पर वो ये ध्यान दिला रहे हैं कि आपको अध्यापक के तौर पर मदद करनी चाहिए, लेकिन ये भी समझना चाहिए कि आपको कब मदद करनी बच्चों की बंद करनी है। अगर आप लगातार बच्चों को ज़रूरत नहीं है और मदद करते रहेंगे तो वो आप मदद नहीं कर रहे, बच्चों के सीखने में अड़चन डाल रहे हैं। चलिए इसके इस वास्तविक ज्ञान के आखिरी हिस्से में जॉन कहते हैं कि भाई ये जो गणित की दुनिया है जिससे बच्चे बहुत परेशान रहते हैं, अध्यापक भी बहुत परेशान रहते हैं कि बच्चे गणित सीख नहीं पा रहे, और बच्चे परेशान रहते हैं कि उनको गणित में ना तो कुछ समझ आ रहा है ना कुछ मज़ा आ रहा है। तो कहते हैं जो ये डरावनी सी दुनिया है गणित की, उससे उस दुनिया को बच्चों की गिरफ्त में लाने या उस बच्चों की पहुँच में लाने के लिए और रोचक और समझ में आने वाली चीज़ बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो इसके लिए वो दो दो तीन महत्वपूर्ण बातें सुझाते हैं। वह कहते हैं कि मतलब बच्चों को सिखाने के लिए ज़रूरी नहीं है कि हम उन्हें पढ़ाएँ। बच्चे शायद जब हम बच्चों को नहीं पढ़ाते तब बच्चे अपने आप जब कोई काम करते हैं, बहुत सारे काम करते हैं, तो ज़्यादा बेहतर सीखते हैं। तो या पढ़ाने को एक ख़ास अर्थ में ले रहे हैं कि जब पीछे पढ़ के चाहे समझ में आए या नहीं आए, हम पीछे पड़े रहते हैं, उसको कह रहे हैं कि उस पढ़ाने पर तंज कसने के लिए कह रहे हैं कि अगर हम ऐसा नहीं करें और उन्हें अपने आप काम करने तो ज़्यादा बेहतर सीखेंगे। और इसी के साथ एक बात और कहते हैं जो बहुत महत्वपूर्ण है और आगे जाकर जॉन होल्ट लगातार लगातार उसी पर काम करते रहे कि बच्चे बड़ों की दुनिया में बहुत रुचि लेते हैं और बड़ों के कामों में बहुत रुचि लेते हैं। तो गणित सिखाने का एक रास्ता वो ये सुझाते हैं कि भाई बड़े जो काम कर रहे हैं और जैसे कर रहे हैं उसमें बच्चे बड़े अगर बच्चों को साथ में लें तो बच्चों को गणित में रुचि भी आएगी, उनके लिए समझना आसान भी होगा। इसी को वह इस तरह से भी कहते हैं कि बच्चे कोई भी चीज़ सबसे अधिक अच्छी तरह तब सीखते हैं जब उनकी ज़िंदगी से जुड़ी हो। जो एन सी एफ दो हज़ार पाँच भी कहता है कि हम सीखने सिखाने का काम बच्चों के साथ इस तरह से करें कि उनके स्कूल की ज़िंदगी और बाहर की ज़िंदगी जुड़े। फिर आखिरी चीज़ जॉन कहते हैं कि भाई बच्चे तब सबसे अच्छी तरह सीखते हैं जब उनका सीखना किसी तात्कालिक और गंभीर उद्देश्य से जुड़ा हुआ हो। असल हम देखें तो गणित की कक्षाओं में और बाकी कक्षाओं में भी बहुत सारा काम ऐसा होता है जिसका तात्कालिक तौर पर बच्चों को कोई अर्थ ना तो समझ में आता है ना नज़र आता है। तो इसलिए बच्चों को उसको क्यों किया जाए इसका कोई मन में तर्क नहीं बनता। तो जो बच्चे करते रहते हैं वो ये सोच के करते हैं कि वो बड़े कह रहे हैं इसलिए कर रहे हैं, लेकिन उनको कोई मतलब नहीं दिखता।
तो जॉन उसका रास्ता सुझाते हैं कि भाई वो सवाल ये करते हैं कि आप देखिए कि बड़े लोग अंकों का और गणित का करते क्या हैं। तो वो एक बड़ा उदाहरण लेते हैं कि हम सब क्या करते हैं कि हम दुनिया में तमाम चीज़ें नापते हैं। तो वो मापन का उदाहरण लेते हैं कि हम मापन तमाम चीज़ें नापते हैं, हम दूरी नापते हैं, हम तरल पदार्थ नापते हैं, हम <clears throat> समय को नापते हैं। वो कहते हैं हम बहुत सारी चीज़ें नापते हैं। तो एक तरीका ये हो सकता है कि हमें बच्चों को जितना संभव हो नाप तोल के उपकरण औजार उपलब्ध कराने चाहिए। जैसे घड़ियाँ हैं, फीता है, स्टॉप वॉच है, थर्मामीटर है, ताप मापन मापक है यानी थर्मामीटर, प्रकाश मापक है, ध्वनि मापक है, तराजू है। तो कहते हैं मापन के बहुत सारे औजार बच्चों को मुहैया करवाने चाहिए और बच्चों की इस बात में मदद करनी चाहिए कि उन औजारों की मदद से वो मापने का काम करें। और और भी बेहतर है कि ये काम जब बड़े कर रहे हैं तब उनके साथ साथ करें, अकेले भी करें, तो इससे उन्हें उस काम को करने का आनंद भी आएगा, उस काम के साथ साथ वो सीखेंगे भी। और ऐसे हम देखें तो मापने में जब काम करेंगे तो अंकों को भी साथ साथ काम लेंगे। जब दो चीज़ें मापेंगे, दोनों मिलके कितनी हुई, लंबाई अगर नापी या दूरी नापी, तो उन्हें जोड़ना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं कि मापने में वो संख्याओं को भी साथ साथ ले सकते हैं। तो अंत में वो ये कहते हैं कि भाई अगर गणित को आपको रोचक बनाना है और नीरस होने से हटाना है या बचाना है बच्चों को उबने से, तो आप उसको रोज़मर्रा के काम से जोड़िए और उनके ऐसे औजार दीजिए जिससे वो काम कर सकें। चलिए ये दूसरे हिस्से में मुख्य बात तो यही है। इस पर किसी का कोई सवाल हो तो बात कर सकते हैं। अब मैं कोशिश करता हूँ देखने की सवाल की कोई सवाल मुझे दिख रहा है क्या। पिछली बार तो मुझे सवाल दिखे नहीं थे। प्रकाश वैष्णव कह रहे हैं कि वास्तविक ज्ञान और फर्जी ज्ञान का प्रभाव बच्चों की उम्र पर निर्भर है या नहीं है। यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि बच्चों की उम्र के आधार पर वास्तविक और फर्जी ज्ञान की बात कर रहे हैं। वो असल में फर्जी ज्ञान उसको कह रहे हैं कि ऐसा ज्ञान जो बच्चों ने रट लिया है, बच्चों ने सुन लिया है, टुकड़े अपने पास रख लिए हैं, उसका मतलब नहीं समझते, उसको फर्जी ज्ञान का तमगा दे रहे हैं। तो हो सकता है अनुवाद का मामला भी हो, अंग्रेजी में कोई अलग शब्द काम में लिया हो, तो इसलिए ये उम्र की बात नहीं। और ये भी हो सकता है कि बच्चे उस ज्ञान के टुकड़े को बड़े होके कभी जोड़ के समझ लें। और कोई सवाल तो मुझे इसमें दिख नहीं रहा है, तो इस बार की बातचीत को ख़त्म किया जाए। सभी का शुक्रिया। अगली बार इसके अपन आखिरी हिस्से पर बात करेंगे और मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी बात करेंगे ताकि ये किताब पूरी हो जाए और फिर हम किसी अगली किताब पर बात कर सकें। शुक्रिया।